Hello guys, welcome back to the channel. तो आज हम लोग बात करने वाले हैं इसके बारे में। ये है Mivi का Duopods K7 और जैसे कि आपको पता है रिसेंटली Mivi ने बहुत सारे TWS लॉन्च करना चालू किया है। सबसे पहले तो कमांडो X9 लॉन्च किया था जो कि एक गेमिंग TWS है, जिसके बारे में इन डेप्थ रिव्यू चैनल पे ऑलरेडी डाल चुका हूँ। नेक्स्ट लॉन्च किया है K7 और आगे आने वाले समय में K1 भी लॉन्च कर रहे हैं। तो जिस टाइम वीडियो शूट कर रहा हूँ ये ऑलरेडी लॉन्च K1 हुआ है, उसको भी ऑर्डर कर दिया और उसका भी बहुत ही जल्दी आपको रिव्यू चैनल पे मिलने वाला है। तो आज हम लोग बात करेंगे इसके बारे में जो कि ऑलमोस्ट मैंने 10-15 डेज पहले बाय किया था और अच्छे से इसको यूज़ किया है। उसके बाद मैं आपको इसके बारे में रिव्यू दे रहा हूँ। तो ये वीडियो में आपको इन डेप्थ रिव्यू के साथ साथ unboxing भी मिलने वाला है। तो लिखते हैं क्या ये ट्रू वायरलेस ईयरबड रियली आपके मनी के वर्थ है, मतलब we can say is it really worth your money. तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले हम लोग इसका unboxing करते हैं और ये बॉक्स है मेरे सामने, तो फटाफट से इसको अनबॉक्स करते हैं। और बॉक्स कुछ ऐसे दिखाई देता है, ऊपर के साइड में आपको बर्ड्स की इमेजेस दिखाई देंगे, Mivi का ब्रांडिंग है, Duopods K7 लिखा हुआ है, ट्रू वायरलेस ईयरफोन्स लिखा हुआ है और यहाँ पे कुछ की हाईलाइट्स डाले हुए हैं, पीछे के साइड में भी कुछ की फीचर्स डाले हुए हैं। तो की फीचर्स वाले सेक्शन में हम लोग इसके बारे में बात करेंगे। बाकी बॉक्स को ओपन करते ही सबसे पहले ऊपर के साइड में आपको यूजर मैनुअल या फिर क्विक स्टार्ट गाइड मिल जाता है। इसके अंदर आपको टच कंट्रोल्स के बारे में भी डिटेल्स मिल जाएगा। दूसरे दो पेजेस पे आपको एक वेलकम टू द क्रू वाला कार्ड मिल जाता है Mivi के ब्रांडिंग के साथ में, और एक रजिस्ट्रेशन एंड कस्टमर सपोर्ट के नंबर्स भी मिल जाएंगे। बाकी साइड में एक छोटा सा बॉक्स दिया हुआ है जिसके अंदर आपको ये type A to type C छोटी वाली केबल मिल जाएगी और दो पेयर्स ऑफ ईयर टिप्स मिल जाएंगे। तो आपके ईयर्स के हिसाब से आप इसको अपने earbuds में लगा के यूज़ कर सकते हो। बाकी सेंटर में आप देख सकते हो यहाँ पे इसका मेन यूनिट है जो कि मैं आपको निकाल के अभी दिखा देता हूँ। तो ये कुछ ऐसे दिखाई देता है और ये ऐसे राउंडेड शेप में है और बर्ड्स में आपको मेटेलिक फिनिश मिलेगा, पर इसके ऊपर जो है वो आपको ऐसे शाइनी ग्लॉसी फिनिश मिलने वाला है जैसे कार्स में होता है वैसे। और अगर ये कलर्स, सारे कलर्स को आप क्लोजली ऑब्जर्व करोगे तो यहाँ पे आपको एक शिमर जैसा फील दिखाई देता है। दिखने में काफ़ी एलिगेंट एंड प्रीमियम डिज़ाइन लगता है। ओपन एंड क्लोज जब आप लीड करोगे तो उसमें भी आपको काफ़ी मज़ा आएगा। ये मेटेलिक फिनिश जो बर्ड्स के ऊपर दिया हुआ है इसकी वजह से भी और प्रीमियमनेस का फील होता है। अगर आपको इसको कनेक्ट करना है तो इसको आपको बाहर निकालना पड़ेगा। लीड ओपन करने से ये कनेक्ट नहीं होगा। जो क्विक कनेक्ट का ऑप्शन है वो यहाँ पे प्रेजेंट नहीं है। आपको इसको पूरा निकालना पड़ेगा बर्ड्स को, तभी आप आपके कोई भी ब्लूटूथ डिवाइस से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। अगर इसका केस के फीचर्स के बारे में बताना चाहो तो ऊपर की तरफ आपको Mivi का ब्रांडिंग दिखेगा जो कि आप जब टच करोगे तो थोड़ा सा उभरा हुआ है, मतलब प्रिंटेड है, तो शायद आप इसको ज़्यादा यूज़ करोगे या पूछोगे तो ये प्रिंट जो है निकल जाएगा। ग्लॉसी फिनिश होने की वजह से यहाँ पे आपको स्क्रैचेस और स्वर्ल मार्क्स भी बहुत टाइम यूज़ करने के बाद में दिखाई देने वाले हैं। यहाँ पे एक इंडेंट दिया हुआ है इसको ओपन करने के लिए और क्लोज करने के लिए, जो कि ठीक ठाक लग रहा है। और सामने की तरफ आपको एलईडी स्टार मिलेंगे जो कि व्हाइट कलर में ग्लो करते हैं, जो कि बैटरी इंडिकेशन को बताते हैं। पीछे के साइड में आपको टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है जिससे हेल्प से आप इसको चार्ज कर सकते हो। तो यही है ये केस के बारे में। अभी बात करते हैं इसके कलर्स के बारे में। तो ये जो कलर है वो है आइवरी कलर। तो और एक कलर जो मेरे पास है वो है ये कोरल कलर। तो ऐसा कुछ ये दिखाई देता है। बाकी यहाँ पे आपको टोटल फाइव कलर्स ऑप्शन मिल जाएंगे, coral, ivory, black, blue and green. तो जो भी आपको कलर पसंद है आप इनमें से बाय कर सकते हो। तो चलिए फटाफट से इसके फीचर्स के बारे में जान लेते हैं। हालांकि आपने बहुत सारे वीडियोस और आपको वेबसाइट पे भी इसके फीचर्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगा, पर मैं आपको एक क्विक ओवरव्यू इसके फीचर्स का दे देता हूँ। तो सबसे पहले तो सबसे यूनिक फीचर जो इसके अंदर इन लोगों ने मेंशन किया हुआ है वो है A I E N C technology, जो कि बैकग्राउंड नॉइस को फ़ोन कॉल्स के टाइम एलिमिनेट करने के लिए हेल्प होने वाला है, ऐसे इन लोग का कहना है। और एच डी कॉल क्वालिटी आपको मिलने वाली है। पर मैं आपको इसका एक प्रैक्टिकल रीज़न बता देता हूँ। जब भी आप इसको ऐसे पहनोगे, जैसे मैं अभी आप ये निकाल लिया और इसको मैं ऐसे पहन रहा हूँ, तो यहाँ पे माइक्स इसके दिए हुए हैं स्टेम के अंदर। तो यहाँ पे मेरा मुंह है और इसका स्टेम जो है इधर है, तो इसकी वजह से माइक प्रैक्टिकली बहुत दूर है। अगर मैं ऐसे करके बात करूँगा तो ये अच्छा साउंड जो है कैप्चर करेगा, पर अगर मैं इधर से बात करूँगा तो साउंड जो है वो अच्छा कैप्चर नहीं करेगा। ये इसका प्रैक्टिकल रीज़न है। तो नेक बैंड जो होते हैं तो उनका जो माइक है वो नेक की वजह से ये थोड़ा सा पास में हो जाता है। तो नेक बैंड में आपको इसका माइक क्वालिटी मतलब बैकग्राउंड नॉइज़ जो है वो ज़्यादा रिडक्शन हो जाएगा compare to any T W S. तो अगर आप प्रीमियम टी डब्ल्यू एस भी बाय करोगे तो उसमें भी आपको बहुत सारा बैकग्राउंड नॉइज़ आएगा, पर वहाँ पे एक्टिव नॉइज़ कैंसलेशन या फिर ई एन सी जैसे फीचर्स ये लोग बर्ड्स में डाल देते हैं, जिसके हेल्प से क्या होता है कि यहाँ पे आपको एडिशनल माइक्स दिए जाते हैं। जैसे इन this case आपको चार माइक्स दिए जाते हैं, जो कि एक माइक ऊपर की तरफ होता है और एक नीचे की तरफ होता है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो माइक नीचे की तरफ दिया हुआ है। तो नीचे वाला माइक आपके माउथ का जो साउंड है वो कैप्चर करता है और ऊपर वाला माइक जो है वो बैकग्राउंड नॉइस कैप्चर करता है। और ए आई ई एन सी जो चिप है उसमें आपके वॉइस को बढ़ाया जाता है और जो बैकग्राउंड नॉइज़ है उसको रिड्यूस किया जाता है, जिसके हेल्प से आपको जो साउंड है वाइल कॉलिंग अच्छा सुनाई देता है। तो यही टेक्नोलॉजी यहाँ पे यूज़ किया गया है। पर मैं ये नहीं कहूँगा कि एकदम ये क्रिस्टल क्लियर साउंड आपको देगा, आपको बैकग्राउंड नॉइज़ फिर भी थोड़ा बहुत आने वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं इसके टच कंट्रोल्स के बारे में। तो टच कंट्रोल्स का मैं अलग से एक वीडियो बना चुका हूँ Mivi का कमांडो एक्स नाइन का। तो Mivi के सारे टी डब्ल्यू एस में ऑलमोस्ट सेम फंक्शनैलिटीज़ होते हैं टच कंट्रोल्स में, तो इसमें भी आपको सेम चीज़ मिलने वाला है। अभी बात करते हैं बैटरी के बारे में। तो यहाँ पे टोटल फिफ्टी आवर्स का बैटरी बताया हुआ है, मतलब केस इंक्लूडिंग। विदाउट केस अगर सिर्फ बर्ड्स की बैटरी लाइफ की बात करें तो टेन आवर्स बताया हुआ है, पर ये ऑन पेपर है, तो इसको आप टू थ्री आवर्स रिड्यूस करके पकड़ लेना, क्योंकि वो डिपेंड करेगा कि आपको कॉल्स कितने आते हैं, आपका यूजेस कैसा है, कितने लेवल्स पे आप म्यूज़िक को सुनते हैं। तो टोटल फिफ्टी आवर्स है तो ज़्यादा जितना आवर्स रहेगा उससे दो तीन घंटा कम करोगे तो और भी ज़्यादा आवर्स आपको मिल जाते हैं तो वो बेनिफिट होता है। तो उस हिसाब से आप इसको बाय कर सकते हो, आपका यूजेज इतना ज़्यादा है तो आप डेफिनेटली बड़े बैटरी लाइफ वाले भी कंसिडर कर सकते हो, या फिर फिफ्टी आवर्स आपके लिए सफिशिएंट है तो आप उसके हिसाब से इसको बाय कर सकते हो। बाकी चार्ज करने के लिए यहाँ पे टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है जो कि क्विक चार्ज सपोर्ट भी करता है, जिसके हेल्प से आप 10 मिनट के चार्ज में अप टू एट आवर्स तक का प्लेबैक टाइम ले सकते हैं। ये भी अगेन डिपेंड करेगा आप कैसे इसको यूज़ कर रहे हो, कितना आपका यूजेस है, कितने लेवल्स पे आप वॉल्यूम्स रखते हो, तो वो सारा चीज़ आपको ध्यान में रखते हुए ये इसको बाय करना है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो है साउंड क्वालिटी। तो आइए साउंड क्वालिटी के बारे में बात करते हैं। तो Mivi के मैंने बहुत सारे इसके प्रीवियसली भी टी डब्ल्यू एस यूज़ किए हुए हैं, जो कि चैनल पे उनके रिव्यूज़ भी मैंने डाले हुए हैं। तो सब जो टी डब्ल्यू एस है वो ऑलमोस्ट सिमिलर ही वर्क करते हैं। यहाँ पे मैं आपको इसके डायनामिक ड्राइवर्स के बारे में बताता हूँ। तो थर्टीन एम एम के डायनामिक ड्राइवर्स यहाँ पे दिए हुए हैं, पर अगर साउंड क्वालिटी की बात करें तो ऑलमोस्ट सिमिलर है। फ्लैट साउंड आपको मिलेगा या बैलेंस साउंड आपको मिलेगा, कोई भी ओवर पावर नहीं करेगा। जैसे बोट या जे बी एल के headphones रहते हैं उसके अंदर आपको बेस ज़्यादा मिलता है, ओवर पावरिंग मिलता है, किसी किसी में आपको ट्रिबल ज़्यादा मिलता है या किसी किसी में वोकल ज़्यादा मिलता है, पर यहाँ पे आपको सारा जो लेवल्स है वो बैलेंस्ड मिलेगा। हालांकि आप उसको इक्विलाइज़र की हेल्प से, मतलब कोई भी ऐप के इक्विलाइज़र, जो म्यूज़िक ऐप आप यूज़ कर रहे हो उसके इक्विलाइज़र या फिर फ़ोन के इक्विलाइज़र को यूज़ करके आप उसको एडजस्ट कर सकते हो। तो मैंने Amazon Music, Jio Saavn and Spotify पे म्यूज़िक को सुना इसके ऊपर, और मैंने स्पॉटिफाई पे तो इक्वलाइज़र अवेलेबल नहीं है, पर मेरा प्रोफाइल जो है वो मैंने मेरे अपने हिसाब से सेट किया म्यूज़िक में, तो उसमें मेरे को ठीक ठाक इसका वॉल्यूम लगा, मेरे को ऐसा कुछ भी इशू नहीं आया म्यूज़िक लिसनिंग के टाइम। मतलब जो प्राइस के साथ ये आ रहा है अभी फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास आ रहा है, तो उस हिसाब से इसका साउंड काफ़ी अच्छा है, मतलब ठीक ठाक साउंड मिलेगा, मतलब एकदम बेकार भी नहीं एकदम अच्छा भी नहीं। तो आप डेफिनेटली इसको कंसिडर कर सकते हो म्यूज़िक लिसनिंग के लिए। बाकी straight out of the box अगर आप इसको सुनोगे तो थोड़ा सा आपको अजीब लगेगा, अगर आपने इससे महंगे टी डब्ल्यू एस यूज़ किए हुए हैं या फिर वायर्ड headphones यूज़ किए हुए हैं जो कि अच्छे म्यूज़िक क्वालिटी के साथ में आते हैं। जैसे मेरे पास जो है वो Mivi का बड्स टू है, इसका साउंड क्वालिटी का कंपेयर करेंगे इसके साउंड से तो वो इतना खास मेरे को लगा नहीं, तो इसकी वजह से आपको थोड़ा सा इक्विलाइज़र में चेंजेस करने पड़ेंगे, प्रोफाइल एक बनाना पड़ेगा जिसके हेल्प से आप इससे म्यूज़िक को अच्छे से एंजॉय कर पाओगे। बाकी ये डबल ए सी और S B S sound codec को सपोर्ट करता है और उस हिसाब से साउंड ओके ओके है। लेटेंसी के बारे में बात करेंगे तो म्यूज़िक लिसनिंग में तो आपको वीडियो दिखेगा नहीं, तो इसकी वजह से उसमें कुछ पता नहीं चलता है, पर जब भी आप वीडियोस देखते हो यूट्यूब या ओ टी टी ऐप्स पे तो अब लिप सिंकिंग में इशू होता है। गेमिंग मोड में वो इशू जो है वो थोड़ा सा रिड्यूस हो जाता है, पर वायर्ड के कंपेरिजन में यहाँ पे लेटेंसी आपको मिलने वाला है, डेफिनेटली मिलेगा, और वो सारे टी में मिलता है, कितना भी लो लेटेंसी यहाँ पे डाले। तो यहाँ पे लो लेटेंसी की बात ही हो रही है तो मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे आपको 50 एम की लो लेटेंसी मिल जाती है, जो कि गेम मोड में मिलती है। उसको एक्टिवेट करने के लिए लेफ्ट वाले बर्ड्स को तीन बार टैप करना है, फिर ये अंदर से बोलेगा गेम मोड एक्टिवेटेड, तभी आपको जो लेटेंसी है वो रिड्यूस्ड होते हुए दिखाई देगी। तो अगर आप गेमिंग भी इसके साथ करोगे या फिर म्यूजिक वीडियो देखोगे या फिर मूवीज़ ओ टी टीज़ पे या फिर यूट्यूब पे देखोगे सीरीज जो भी आप देखते हो, तो वो टाइम पे आप ये एक्टिवेट कर लेना गेम मोड, ताकि आपको लेटेंसी कम से कम दिखाई दे। ये आप एक डेमो देख सकते हो गेमिंग का, उससे आपको खुद से आइडिया आ जाएगा। बाकी आप कमेंट सेक्शन में मेरे को बता देना। बाकी गेमिंग में फुटस्टेप्स वगैरह आपको ठीक ठाक सुनाई देते हैं, हालांकि ये गेमिंग के लिए बनाया नहीं है, गेमिंग के लिए आपको एक्स नाइन लेना पड़ेगा, पर इसको भी आप डेफिनेटली गेमिंग के लिए यूज़ कर सकते हो, पर कैजुअल गेम्स के लिए यूज़ करना, मतलब ई स्पोर्ट्स वगैरह के लिए मत यूज़ कर लेना। आप अगर ऐसे दोस्तों के साथ में ऑफिस के बाद में, कॉलेज स्कूल के बाद में खेलना चाहते हो तो डेफिनेटली आप गेम मोड एक्टिवेट करके उसके साथ खेल सकते हो। चलिए फटाफट से इसके माइक टेस्ट को मैं आपको दिखा देता हूँ।
हेलो गाइस, तो अभी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ Mivi के Duopods K7 के साथ में, और अभी मैं अपने लैपटॉप से इसको कनेक्ट किया है OBS के थ्रू। बैकग्राउंड नॉइस कैंसिलेशन वगैरह एक्टिवेट नहीं किया है, रॉ साउंड आपको सुनाई दे रहा है। और मैं फ़ैन के नीचे बैठा हूँ जो कि ऑलमोस्ट थर्ड के आसपास चालू है, तो काफ़ी सारा हवा है, पर आप बताना कि माइक में ये आवाज़ कैप्चर हो रहा है या नहीं हो रहा है। अभी मैं माइक को अपने मुंह के पास में लेके आता हूँ तो आप देख सकते हो कितना साउंड जो है आपको सुनाई दे रहा है। वापस मैं ईयर्स में लगाता हूँ तो ऐसे कुछ साउंड आपको सुनाई दे रहा होगा। तो ये है Mivi Duopods K7 का माइक्रोफोन क्वालिटी।
तो जैसे कि गाइज आपने अभी माइक जो है इसका देख लिया, आप कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको इसका साउंड कैसा लगा। अभी बढ़ते हैं इसके कॉन्स की तरफ। तो सबसे बड़ा कॉन जो है वो है इसका साउंड क्वालिटी, जो कि ठीक ठाक या एवरेज है। आउट ऑफ द बॉक्स आपको इतना मज़ा नहीं आएगा इससे म्यूज़िक लिसनिंग के लिए। बाकी ये केस जो है ऐसे ग्लॉसी दिया हुआ है, इसकी वजह से स्क्रैच आने के बहुत सारे चांसेस हैं। और, और एक मेरा पर्सनल है या नेट पिकिंग बोल सकते हो, ये ऐसे राउंडेड या ऐसे स्मूथ होने की वजह से ये कभी भी आपके हाथ से स्लिप हो सकता है। वही सेम चीज़ बर्ड्स के बारे में भी है। बर्ड्स भी इतने मतलब स्मूथ या का ऐसे डिज़ाइन किया हुआ है जो कि आपके हाथ से फिसल के गिर सकता है। तो ये एक मेरे को इशू लगा। बाकी इसका टच का भी मेरे को इशू लग रहा है कि जैसे अभी नथिंग बर्ड्स टू में उन लोगों ने किया है, पिंच वाला ऑप्शन दिया हुआ है, वैसे कुछ ऑप्शन यहाँ पे देना चाहिए था, क्योंकि ये टच की वजह से क्या होता है, जब भी आप बर्ड्स को एडजस्ट भी ईयर में करना चाहते हो ना, तभी भी इसका टच जो है वो एक्टिवेट हो जाता है। और अगर म्यूज़िक प्ले हो रहा है तो वो पॉज हो जाएगा। अगर आप बाई चांस कॉल पे होगे और आपको खुजली हुआ और आप ऐसे उसको हैंडल करने जाओगे तो शायद ये दूसरे कॉल को पिक कर लेगा या फिर आपके कॉल को एंड कर लेगा। तो टच कंट्रोल्स की वजह से वो प्रॉब्लम आपको मिल सकता है। मतलब आप कहीं पे इमरजेंसी में जा रहे हो, ऐसे हिल गए, वो आप एडजस्ट करने के लिए हाथ लगाओगे तो वो टच एक्टिवेट हो जाता है। तो ये एक मेरे को कॉन लगा। एक्सीडेंटल प्रेसेस जो है इसमें अंदर हो सकती है। बाकी ऐसा कुछ कॉन मेरे को लगा नहीं। आपको अगर कुछ लगा तो आप कमेंट सेक्शन में बता देना अगर आपने इसको यूज़ किया है कि ओवरऑल एक प्राइस पंद्रह सौ के हिसाब से आप डेफिनेटली इसको बाय कर सकते हो। काफ़ी अच्छे अलग अलग कलर्स में भी अवेलेबल है और आप सेटिस्फाई हो जाओगे, इतना भी आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा इसको यूज़ करने के लिए। इंट्रोडक्टरी प्राइस ट्रिपल नाइन का था और sale days and offer days में शायद आपको ट्रिपल नाइन का वापस ये मिल जाए। तो उसके बारे में अपडेट्स चाहिए तो टेलीग्राम, ट्विटर और फेसबुक पे मेरे को फॉलो कर लेना, क्योंकि वहाँ पे मैं ऐसे सारे डील्स डेली डालते रहता हूँ। लिंक रहेगा डिस्क्रिप्शन में एंड बायो में, वहाँ से अगर आप इसको बाय करना चाहते हो तो बाय कर लेना, ताकि चैनल को भी फाइनेंशियली हेल्प हो जाएगा। कंक्लूजन की बात करें तो ओवरऑल एक ग्रेट चॉइस है, गुड क्वालिटी earbuds है एंड अफोर्डेबल प्राइस पॉइंट के साथ में आपको ये मिलता है, तो डेफिनेटली आप कंसिडर कर सकते हो। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ में शेयर कर देना जिसको भी टी डब्ल्यू एस बाय करना है। नए हो चैनल पे फॉलो एंड सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक ये चैनल को तो ज़रूर कर देना, ताकि भी ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको हर बार मिलते रहेगा। बाकी डिस्कॉर्ड का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, उसको भी फॉलो कर लेना। कभी कभी नोटिफिकेशंस जो है यूट्यूब के आते नहीं है, तो डिस्कॉर्ड को फॉलो करोगे तो आपको फटाफट से नोटिफिकेशन भी मिल जाएगा। और नेक्स्ट वीडियो का वेट करना, एक comparison video X nine versus K seven आएगा और एक रिव्यू वीडियो के वन का भी आएगा, जिसको मैंने अभी अभी ऑर्डर किया हुआ है। तो सेवन टू टेन डेज या टेन टू फिफ्टीन डेज में उसका भी रिव्यू वीडियो आ जाएगा। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आपको अगले और एक्साइटिंग वीडियोस में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।